प्रदेश में मुख्य संसदीय सचिव की नियुक्ति मामले में 16 अक्टूबर को हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है। इस बीच प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है। जयराम ठाकुर ने लगभग 2000 कोविड वॉरियर को सरकार द्वारा बर्खास्त किए जाने पर कहा कि जिन्होंने कोविड जैसी महामारी में अपनी जान की परवाह किए बिना कोरोना पीड़ितों की सेवा की, आज वह अपने बच्चों के दो जून की रोटी के लिए सड़कों पर हैं। इससे ज्यादा अमानवीय और शर्मनाक कुछ भी नहीं हो सकता।
मैं कोविड वॉरियर के बारे में बड़ा स्पष्ट कहा है, हमने पहले भी कहा है कि ये वो लोग हैं, ये वो बच्चे हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी को जोखिम में डाल करके काम किया था और ऐसे में काम किया था जब परिवार के लोग भी, परिवार के सदस्य जो एडमिट हॉस्पिटल में थे उनको मिलने नहीं जाते थे, ये लोग उनको दवाई देते थे, वहां खाना खिलाते थे, इनकी मदद करते थे और इस प्रकार से इनके साथ व्यवहार उचित नहीं है। 31 मार्च के बाद, 31 मार्च 2023 के बाद 6 महीने 7 महीने इनके हो गए जिसमें इनको अभी तक सैलरी नहीं मिली है। उनके भी तो बच्चे हैं, उनके घर में भी बुजुर्ग है, उनके घर में भी कोई बीमार है। ऐसे में ये अमानवीय व्यवहार है और अब उनको टर्मिनेट कर दिया गया है 30 तारीख से, तीस, 30 सितंबर के बाद उनकी सेवाएं समाप्त कर दी गई। ये मुझे लगता है कि उनको सोचना चाहिए कि कम से कम ऐसा व्यवहार कोविड वॉरियर्स के साथ नहीं करना चाहिए। और हम देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोविड, कोविड वॉरियर्स को सम्मानित किया जा रहा है, राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया जा रहा है, नोबेल प्राइज दिए जा रहे हैं और यहाँ कोविड वॉरियर को निकाल करके घर भेजा जा रहा है।
जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा राहत पैकेज जारी किया गया है, इसका फायदा सभी लोगों को मिलेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है।